हाँ मेरा तो फीचर्स की तो बहुत ज़्यादा कमी है।
अच्छा चलो फिर वहीं से शुरू करते हैं।
वो गिनवाने आ गया तो तो वर्थ नहीं है।
तो अब आपको इसके दो फीचर्स अगली गाड़ी में और कम भी मिलेंगे ना तो फिर आप इसी के लिए जाओगे।
तो पैसे दिए हैं वो इंजन और गियर बॉक्स के और <laughs> ये बोलना चाहिए कि नहीं पर डेढ़ सौ से नीचे हमने रखी नहीं कर और टॉप हमने 185 तक पहुंचा दी थी और एकदम प्यार से चल रही थी कार।
हाँ। ओ भाई। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमन और आप देख रहे हैं MotorByte. एक और वीडियो के साथ आपके सामने है और वीडियो है skoda Slavia 1.5। Skoda Slavia एक ऐसी गाड़ी है जो सेडान सेगमेंट में लाई करती है और जो लोग अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस चाहते हैं, अच्छी पावर चाहते हैं और बिल्ड क्वालिटी चाहते हैं, वो स्कोडा की तरफ जाते हैं। और स्लाविया एक ऐसी गाड़ी है जो सेडान सेगमेंट एक टाइम पे ख़त्म होने को था, होंडा सिटी और वरना के अलावा मार्केट में कोई और ऑप्शंस नहीं थी, उस टाइम पे आई थी skoda Slavia और फॉक्सवैगन की वर्टस। ये दोनों गाड़ियां हॉट सेलिंग कार्स हैं, बहुत अच्छे नंबर्स में मार्केट में बिक रही है और आपको इसकी पब्लिक अपीयरेंस भी बहुत ज़्यादा दिख जाएगी। आज इसी गाड़ी का एक और Ownership review तो मैं बुलाना चाहूँगा मनप्रीत को। Manpreet, welcome to the channel. कैसे हो मनप्रीत?
बहुत बढ़िया आपके
मैं ठीक हूँ। अच्छा, अब मेन क्वेश्चन, skoda Slavia क्यों?
तो मैं भी बाकी ओनर्स की तरह एस यू वी लेने ही निकला था। मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस क्रेटा थी।
अच्छा।
उसका रीज़न है कि मेरे फादर को और मेरे मदर को उसकी सनरूफ बहुत पसंद थी, तो मैं बुक कर दी, बट उसकी सिक्स सेवन मंथ्स की वेटिंग थी। फिर उसी बीच फिर मैंने YouTube पे वीडियोस देखनी स्टार्ट करी। फिर मेरे को पता लगा उसकी बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है और क्रेटा बहुत ही कॉमन है। तो फिर मैं फिर और वीडियोस देखी, फिर मेरे को समझ आया कि जर्मन इंजन, जर्मन कार्स की अलग ही बिल्ड क्वालिटी, अलग ही ड्राइविंग डायनामिक्स होता।
ठीक है।
फिर मैंने फर्स्ट टेस्ट ड्राइव ली टाइगन की, वॉल फॉक्सवैगन, तो वो तो मज़ा ही आ गया मेरे को कार चला के।
कौन सी चलाई थी आपने?
मैंने वन लीटर चलाई थी, वन, वन लीटर में ही मज़ा आ गया था जी।
अच्छा, वन लीटर में मज़ा आ गया था। अच्छा,
बट मेरे को उसकी रियर लुक्स इतनी पसंद नहीं थी, तो फिर मैंने कुशाक प्रेफर करी। तो कुशाक भी मैंने बुक कर दी, नहीं वो बुक नहीं करती पर उसकी दो तीन टेस्ट ड्राइव ली थी। तो फिर मेरा मन था चलो कुशाक लेते हैं, बट फिर क्या हुआ कि कुशाक पे वर्थ नहीं लग रहा था कि मेरे को इतने पैसे खर्च करना, कि अगर उसका टॉप मॉडल है तो 1.5 DSG वाला वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन लैक्स ही पड़ती है, बट उसकी लुक्स ऐसी नहीं लगती कि बहुत प्रीमियम है।
राइट। हम्म।
फिर उसी बीच स्लाविया आ गई।
वो एक कॉम्पैक्ट एसयूवी और एक मेजर एसयूवी के बीच की पड़ती है तब। हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर मैं फिर स्लाविया देखी, स्लाविया एक सेडान है, प्रीमियम लुक लगती है, बट बाकी कोई ना कंसिडर नहीं करता आज की डेट में सेडान को। सब सोचते हैं एसयूवी लेनी है, एसयूवी लेनी है। मैंने भी यही सोचा था, बट सेडान शायद वापस आए, उसका ट्रेंड आना चाहिए।
अच्छा, तो आप दो क्वेश्चन इसमें है कि एक तो पहले आपने सेडान इससे पहले कभी ओन करी है या किसी की चलाई है, और दूसरा आपने स्कोडा या फॉक्सवैगन की गाड़ियां भी कभी पहले एक्सपीरियंस की है या फर्स्ट टाइम है ये?
तो हमारे पास बहुत पहले थी टाटा इंडिगो, तो वो आप सेडान कंसिडर करोगे कि नहीं, बट वो डीजल कार थी और वो अलग ही सेगमेंट था, तो वो थी।
अच्छा, हाँ, वो सेडान, हाँ। हम्म
बट ऐसा कुछ वो नहीं था कि सेडान लेनी है या कुछ लेनी है।
हम्म।
और सेकंड क्वेश्चन स्कॉडा या वी डब्ल्यू की कभी कार नहीं ली, सब यही डरा रहे थे कि इसकी सर्विस कॉस्ट बहुत महंगी है, इसमें एवरेज नहीं आएगी, बट बिल्कुल ही गलत है।
हम्म।
मेरे को नहीं लगता कि इस, क्योंकि मैंने इसका सर्विस पैकेज भी ले रखा है और ट्वेंटी फोर थाउजेंड में फोर इयर्स की, तो वो सिक्स थाउजेंड में आपका पड़ रहा है और एवरेज भी अच्छी खासी है।
हम्म। अभी क्या माइलेज मिल रही है आपको?
इसका जो इंजन है ना बहुत ही डायनामिक है।
हम्म।
अगर आप बिल्कुल पंची चलाओगे तो एवरेज नहीं आएगी, बट फन मिलेगा। बट अगर लाइट फुट चला रहे हो सिटी में थर्टीन फोर्टीन मिल जाएगी।
थर्टीन फोर्टीन तक आपको मिल जाएगी।
हाँ जी, जब फर्स्ट थाउजेंड किलोमीटर तक तो कुछ भी नहीं मिल रही थी, तब तो मैं डर ही गया।
क्या छः सात तक आ रही थी?
आठ आ रही थी मुश्किल, तो मैं क्या ही ले लिया।
अच्छा।
और मैं पहले इसको सबसे पहले अमृतसर लेके गया था, तो अमृतसर हज़ार किलोमीटर हो गए थे आना जाना, तो उसमें भी हाईवे पे भी चौदह पंद्रह ही आई थी मुश्किल से।
अच्छा।
बट एक बार पंद्रह सौ किलोमीटर हो गया, उसके बाद मैं आगरा इसको लेके
तो आप लाइट फुट चलाते हो या थोड़ा सा रेव करके चलाना पसंद करते हो?
रह भी कर रहा था मैं, और बीच में स्पोर्ट्स मोड लगा लिया कभी।
अच्छा। अब नई गाड़ी है तो थोड़ा बंदा वैसे भी चेक करता है। हाँ।
बट लाइट फुट अगर चलाओगे तो हाईवे पे एटीन नाइनटीन आराम से मिल जाता है, और सिटी में थर्टीन।
ठीक है। अच्छा मनप्रीत, आपने बताया कि आपने टाइगन जो है वो वन वन लीटर वाली चलाई थी, कुशाक भी वही चलाई थी, तो फिर 1.5 पे कैसे पहुंच गए? 1.5 लेने का डिसीजन कैसे बना?
मैं सारी जो Youtube पे वीडियोस देख रहा था, सब कहते ये अलग लीग का इंजन है, ये तो नेक्स्ट लेवल है, ये तो बाहर की गाड़ी में आता है। तो मैंने कुशाक की 1.5 की भी टेस्ट ली और वन लीटर की भी टेस्ट ली, मेरे को फ़र्क नहीं लगा इतना।
हम्म।
मेरे को लगा वन लीटर ही बेटर है, बट क्योंकि वो था कि सिटी में वन लीटर बेटर है।
वो माइलेज भी बेटर मिलती है
तो एक मैंने लास्ट टेस्ट ड्राइव ली गुड़गांव में 1.5 स्लाविया की ली थी इस टाइम पे, और गुड़गांव में जी एफ आर है, गुड़गांव फरीदाबाद हाईवे, तो उस पर जब मैंने स्पोर्ट्स मोड डाल के भगाई तब तो बस यही हो गई, लेनी तो यही लेनी है और कोई नहीं लेनी।
वहाँ पे भगाई तो फिर अच्छा ठीक है। अच्छा ये ऑन रोड कितने की पड़ी और कौन सा वेरिएंट है ये?
ये आपका DSG वाला है, टॉप वेरिएंट है।
अच्छा टॉप वेरिएंट है ये DSG वाला
तो ये मेरे को पड़ी है 19.9 की, जिसमें मेरे को सर्विस वैल्यू पैक भी है।
इंक्लूडेड है।
हाँ, और इसमें मेरे को दस हज़ार की एसेसरीज भी लगा के दी हैं, और मैंने लोन पे लिया है तो उस पर मेरा चार्जेस भी उन्होंने छः हज़ार काटे थे आई सी आई तो मेरे को ये मेरे को ये 2022 की मैन्युफैक्चरिंग है, इसलिए मेरे को थोड़ा डिस्काउंट।
तो ये बीस टोटल पूरी बीस की पड़ी है आपको ऑन रोड? हाँ ठीक है।
जी।
तो आप ये काम करते हैं मनप्रीत, इसका अब इसकी आप इतनी तारीफ कर रहे हैं तो इसको एक ड्राइव पे चलते हैं और अंदर बाकी बातें अंदर करेंगे, ठीक है? चलिए।
तो
सबसे पहले बैठते ही अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक सीट नहीं मिलती है, वही मैनुअल ही है। बीस लाख की गाड़ी है लेकिन फिर भी मैनुअल है। क्या इस पर आपका ध्यान गया है इस बात पे?
हाँ, मेरा तो फीचर्स की तो बहुत ज़्यादा कमी है,
अच्छा चलो फिर वहीं से शुरू करते हैं।
वो गिनवाने आ गया तो तो वर्थ नहीं है। सबसे बड़ा नेगेटिव है वो तो है कि इसमें वायरलेस एप्पल कारप्ले नहीं है, तो ये तो सबसे ज़्यादा।
हम्म। तो ये ये आपको फिर वर्टस में मिल जाता।
हाँ, वो मैंने कंसिडर नहीं करी क्योंकि मेरे को उसके लुक्स नहीं पसंद थी।
इसमें वन पॉइंट और 1.5 में कोई डिफरेंस पता नहीं चलता है, अनलेस अनटिल आप झुक कर नहीं देखेंगे तो एग्जॉस्ट नहीं मिलेंगे।
मैनुअल भी है आपकी, अगर उस पर भी ऐसे पता नहीं लगेगा। तो मैनुअल आपकी अठारह लाख की आती है, ये आपकी बीस इक्कीस की पड़ती है, तो कोई उन्होंने डिफरेंस नहीं दिया।
हम्म।
ये ये हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था कि ये पूरी नीचे नहीं जाती है तो आपको कहीं ना कहीं फील होता है कि ये शायद अभी भी लगी हुई है।
और कॉस्मेटिक्स बहुत ही हल्के हैं, जैसे आप डोर हैंड ये देखें, ये बहुत ही हल्की क्वालिटी है।
हाँ ये चीज़ है।
लाइट्स के बटन्स भी बहुत हल्की क्वालिटी है।
बाकी से
बेल्ट्स का भी जो ये लगाते हैं तो बहुत ही
अंदर जाके लगता है। ये ये नॉर्मल है। वर्टस में भी है ये इशू थोड़ा सा।
तो ये ऐसे इश्यूज हैं जो कॉस्ट कटिंग नहीं है, ये डिज़ाइन फ्लॉज ही हैं एक तरीके से।
ओके आगे का जो हम डैशबोर्ड की बात करें तो डैशबोर्ड की आपकी जो क्वालिटी है वो कैसे लगी आपको? जो ये बेसिकली ये जो क्वालिटी यूज़ की गई है।
मतलब ओके है, ऐसा कंप्लेन
किसी तरह की कोई साउंड वगैरह कुछ ऐसी?
ये कुशाक के जो फर्स्ट लॉट का बैच था उसमें आ, आ रही थी, उसके बाद से नहीं आई क्रीक की।
हल्की सी साउंड है। इंजन आगे आपको बोनेट की इंसुलेशन नहीं मिलेगी। वो दोनों ही गाड़ियों में नहीं है।
पहले इसका सब वूफर आ रहा था जो स्टार्टिंग का लॉट आया था।
वो भी नहीं है। स्क्रीन का भी आपका आठ इंची हो गई है।
अगर स्क्रीन का अगर कुछ इशू होता तो सारी गाड़ियों में होना चाहिए था, वर्टस में टाइगन में नहीं है,
हम्म। सब में वो टेन इंची ही दे रहे हैं वो।
तो ये गलत चीज़ है।
कहीं ना कहीं कॉस्ट कटिंग है।
इनकी जो गाड़ियाँ फीचर्स की वजह से नहीं बिक रही और आप और ही फीचर्स कम कर रहे हो।
तो अब आपको इसके दो फीचर्स अगली गाड़ी में और कम भी मिलेंगे ना तो फिर आप इसी के लिए जाओगे।
जो पैसे दिए हैं वो इंजन और गियर बॉक्स के दिए हैं या फिर एक्सटीरियर लुक्स के भी कह सकते हो प्रीमियम।
हाँ। हाँ हाँ। तो वो आप आप कहोगे मुझे फीचर से कोई लेना देना नहीं क्योंकि आपको इसके अलावा कुछ चलाने पे पसंद ही नहीं आएगी।
बट
आपको लगेगा कि यार मेन चीज़ जो होती है वो है ड्राइव कंफर्ट।
मैं इसको आगरा लेके गया था और मेरे फ्रेंड्स थे, हम पांच लोग थे, पूरे एडल्ट पांच, सामान भी था।
हम्म। हम्म।
और <laughs> ये बोलना चाहिए कि नहीं, पर डेढ़ सौ से नीचे हमने रखी नहीं कर, और टॉप हमने वन एटी फाइव तक पहुंचा दी थी और एकदम प्यार से चल रही थी कार।
वो आई।
<laughs> तो उस तो उसी में पैसे बस।
तो इसकी 150 अबव जाते ही है वन वन एटी की जो आपने बताया उस टाइम पे आप इंजन और जो आपकी जो कैबिन नॉइस है वो कितनी रहती है?
जी बिल्कुल कैबिन नॉइज़ नहीं थी, बट बट बहुत स्टेबल थी और ऐसा लग ही नहीं रहा था कि इतनी फास्ट चल रही है और बहुत ही जल्दी पहुंच रही थी।
हम्म।
ऐसा नहीं था कि हमें बहुत ज़्यादा एक स्ट्रेच चाहिए था लंबा, और ब्रेकिंग भी बहुत अच्छी है कार की।
बिल्कुल हल्का सा स्टार्टिंग के जो है ना वन वन टू थ्री पे जाता है तो वो थोड़ा सा आपको पता लगता है। Once you gain the speed acceleration आपको मिल जाता है उसके बाद बिल्कुल एकदम मक्खन है उसमें आपको कहीं से भी पता नहीं चलता। और डाउन शिफ्टिंग तो एकदम इमीडिएट है।
जब आप इसका स्पोर्ट्स मोड लगाते हो तो तो फिर आपको एक टर्बो रेंज भी रहता है तो वो तो भी अलग ही बन जाती है।
वो मेरे ख्याल से सिटी में हाँ। एक्चुअली उसका जो जो टर्बो है जो बहुत जल्दी किक इन कर जाता है उस केस में।
आप चलाओ एक बार।
इसका बाय डिफ़ॉल्ट जो आपका आरपीएम है वो 2000 से ऊपर रहता है जैसे ही आप स्पोर्ट्स मोड में रहते हैं तो।
हाँ, क्योंकि वो टर्बो
तो टर्बो में 2000 से ऊपर और इसका टर्बो मेरे ख्याल से तो 1500 1600 आरपीएम में टर्बो हिट कर जाता है। बहुत जल्दी हिट कर जाता है।
सोलह सौ में
अच्छा।
उसी वजह से आपका जब इंजन जो है टर्बो में डालते ही वो पहले सेकंड से वो रेव सिचुएशन में होता है।
हाँ वो ऑलरेडी टर्बो में ही रहा।
ऑलरेडी टर्बो में ही है। तभी वो आपको एक स्वीट साउंड देता है और वो स्वीट स्वीट साउंड जो है ना वो सुनने में बहुत प्लेजर देती है, वो बहुत प्लेजेंट लगती है।
ब्रेकिंग आपको कैसे लग रही है?
हाँ?
ब्रेकिंग
ब्रेकिंग अच्छी है बट मेरे ख्याल से थोड़ी और बेटर हो सकती थी।
इनको 1.5 में एटलीस्ट बेटर
थोड़ी और बेटर देनी चाहिए थी। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि जो आगे डिस्क है और पीछे ड्रम है ना, वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि
जी। वो एक ना डाउट क्रिएट करती है माइंड में कि आपको लगता है
हाँ वन फिफ्टी आप जैसे जा रहे हैं वन ट्वेंटी वन थर्टी तो वहाँ पर आपको उतना कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। थोड़ा सा और वही है ना कि जब आप इसको थोड़ी एट्टी नाइन्टी हंड्रेड पे भी आप ब्रेकिंग करते हो ना, आपको लगता है कि थोड़ी सी और उसमें जो है होनी चाहिए थी। मनप्रीत फ्रेंड सर्कल में रिलेटिव सर्कल में लोगों का क्या कहना है इस गाड़ी को देखकर या कभी कोई ड्राइव करता है तो क्या एक्सपीरियंस आता है, कैसा एक्सप्रेशन आते हैं उनके?
अभी मेरे फ्रेंड्स ने ज़्यादा चलाई है तो उनको तो बहुत ही पसंद आई है वो तो कह रहे हैं कि मक्खन है एकदम।
हो। सस्पेंशन कैसे लगे आपको इसके मनप्रीत? अभी हमने जरा सा एक झटका घटने का था, हल्के से स्टिफ है स्टेबिलिटी के लिए,
सिटी के हिसाब से स्टेप है। जी। बट ये आपको हाईवे पे हाईवे पे बेनिफिट तभी ये कार इतनी हाई स्पीड पे चल सकती है क्योंकि ये हाँ एक नेगेटिव जो मेरे फ्रेंड्स ने बताया जब हम आगरा गए तो हम पीछे तीन लोग बैठे थे तो जो मिडल वाला था वो कंफर्टेबल नहीं नहीं था क्योंकि एक तो हम्प भी है इसमें थोड़ा सा।
राइट। नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। लॉन्ग रूट पे आपको कहीं ना कहीं ना थोड़ा सा लगेगा कि अनकंफर्टेबल है थर्ड पर्सन के लिए। इनफैक्ट अगर कोई बच्चा भी बैठा होगा ना तो उसके लिए भी रहेगा, क्योंकि हम ज़्यादा है। स्टेयरिंग बहुत लाइट है और स्पीड जब आप गेन करते हैं नहीं करेगा।
वो जो ड्राइवर सीट पे बैठा है वो तो कभी कंप्लेंट करेगा
ले आपकी आपको थाई सपोर्ट और अंडर थाई सपोर्ट वगैरह, लेग लेग स्पेस वगैरह कितना मिल रहा है?
मैं फ़र्स्ट टाइम ही बैठा हूँ पीछे।
अच्छा। हमारा काम ही यही है, हम ओनर्स को पीछे बिठा देते हैं।
<laughs> जी। बट मेरे को इतना ही भी कंफर्टेबल नहीं है बट ठीक है मैं ऐसा नहीं कोई कंप्लेंट नहीं कर सकता। हेडरूम थोड़ा कम लग रहा है मेरे को।
क्योंकि ये आपने जब गाड़ी ली तो ऑब्वियसली इसकी ग्लोबल एनकैप रेटिंग्स आ चुकी थी उस टाइम तक।
नहीं मैंने इतना ध्यान नहीं दिया था।
अच्छा, आपने ध्यान नहीं दिया।
बट मेरे को इसकी डोर्स बंद करके उससे ही समझ आ गया कि ये मच मच बेटर कार है क्रेटा या सेल्टॉस से।
का थर्ड वगैरह बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बेटर।
क्योंकि मेरे एक फ्रेंड है उसको सेल्टॉस कार है तो वो तो बहुत ही हल्के उसके डोर। टाइगुन और कुशाक की जो आई है वो 5 स्टार आई है और इसकी जो है शायद लैटिन एन कैप में भी 5 स्टार आई है।
हम्म। तो वो भी 5 स्टार है और चाइल्ड सेफ्टी में भी 5 स्टार है।
मैंने देखी थी वीडियोस, बट समझ आ जाता है कि कार कौन सी सेफ़ है कौन सी।
हम्म।
इसकी पेंट क्वालिटी भी बहुत अच्छी है।
पेंट क्वालिटी भी अच्छी है। हम्म।
और आई थिंक अगर कुछ एक्सीडेंट होए ना, बट अगर होता भी है मेरे को लगता है कि इसमें डैमेज कम ही आएगा।
अच्छा, अब हमने नेगेटिव तो बात कर ली, कोई पॉजिटिव जो आपको लगा हो कि आपकी पुरानी गाड़ियों से बहुत ही ज़बरदस्त है, कुछ ऐसी चीज़ें?
इसकी एक तो ड्राइव की तो कंपैरिजन है ही नहीं, वो तो हमने कितनी तारीफ़ करनी इसकी, तो उसका तो कोई भी कंपैरिजन नहीं है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
सेकेंड मेरे को लगता है इसकी ग्राउंड क्लियरेंस अच्छी होने की वजह से ये एक नेक्स्ट लेवल सेडान बन जाती है।
हम्म।
क्योंकि अगर होंडा सिटी की भी अच्छी नहीं है ग्राउंड क्लियरेंस और वरना की भी नहीं है।
हम्म।
और मेरे को लग रहा है जो नई वरना आ रही है वो भी कोई प्लेटफॉर्म तो सेम ही है।
प्लेटफॉर्म सेम है उसमें ग्राउंड में कोई बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है।
ग्राउंड क्लियरेंस बहुत अच्छी है इसकी और बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, जैसे 5 स्टार रेटिंग।
कभी कोई ऐसे सिनेरियो हुआ है कि कहीं आपको हल्की सी भी नीचे लगी हो जब चार या पांच लोग बैठे हैं तो कहीं कोई टच हुई हो कहीं पे?
आई थिंक सिर्फ एक बार हुई है, मेरे फ्रेंड के मैं पार्किंग लॉट पे लगा रहा था तो उसके काफ़ी ही बड़ा रैंप है, शायद उसको बैक करते वक्त लग गई थी।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
वो भी मैं श्योर नहीं हूँ कि उसकी आवाज़ थी या फिर शॉकर्स की आवाज़ थी, क्योंकि इसमें शॉकर्स की भी आवाज़ आ जाती है कभी कभी, क्योंकि स्टेप है काफ़ी ज़्यादा।
अच्छा।
बट उसके अलावा कहीं नहीं लगी, कितने भी मैंने चला ली, पच्चीस सौ किलोमीटर चला ली, एक बार भी टच
हम्म। फिर लोगों का डीएसजी को लेके थोड़ा सा डाउटफुल रहते हैं।
नहीं। ये
आपने ट्रांसमिशन जो लेने से पहले आपने वो देखा था, मतलब इसके बारे में बात पता किया था कि डीएसजी वगैरह कैसे है, कितना कॉस्टली पड़ेगा?
ये मैंने काफ़ी इस पर वीडियोस देखी हैं डीएसजी पे, तो यही बोल रहे हैं कि जो इनकी डीजल कार्स आती थी वी डब्ल्यू की, उसी में ही डीएसजी फेलियर की प्रॉब्लम है, पेट्रोल में इतनी नहीं है।
हम्म। हम्म।
और दूसरा, अगर आप इसको रफ नहीं चला रहे ज़्यादा ज़्यादा आप ड्रैग रेसेस नहीं कर रहे और ट्रैफिक में इसको न्यूट्रल पे कर दोगे,
मतलब थोड़ा ध्यान रखना, हीटिंग इश्यूज हैं अभी भी,
मतलब मेरे को कोई इशू नहीं आया, बट मैंने अपनी अपनी सेफ्टी के लिए मैंने मतलब थोड़ा बहुत मैं मेजर, और मैं एक्सटेंडेड वारंटी भी लूँगा इसकी, अभी ली नहीं है मैंने, बट मोस्ट प्रॉब्ली
हो सकता है। अच्छा। हम्म। तो यहाँ पर हमने समराइज़ कर दी सारी चीज़ें, बैड गुड सारी चीज़ें जो इस गाड़ी में आती हैं, जो हम पहले भी अपनी वीडियोस में कई बार बात चुके हैं, बात कर चुके हैं। और again build quality, drive, driving pleasure, ये सारी चीज़ें ऐसी है जहाँ पर ये अपनी सेगमेंट की बाकी गाड़ियों से कई आगे निकल जाती है। प्राइस की बात करें तो प्राइस में थोड़ा सा आपको कॉस्टली लगेगा, जो हिसाब से आपको फीचर्स कहीं मिसिंग मिलते हैं। आ, मेरे बात, मेरी इस बात से मनप्रीत भी एग्री करेंगे कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं मनप्रीत जो आपको लगता है ट्वेंटी लाख की कार, क्योंकि बीस लाख की गाड़ी एक अच्छा अमाउंट है, तो कुछ चीज़ें जो आ, इसमें जैसे दो तीन चीज़ें हमने हाईलाइट करी, वो सारी चीज़ें होनी चाहिए थी,
बहुत इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल सीट्स तो होनी चाहिए।
होनी चाहिए थी।
और भी जैसे प्लास्टिक क्वालिटी, ये सब प्रीमियम नहीं है, अंदर से प्रीमियम नहीं है, बाहर से प्रीमियम है और चलाने में।
और दूसरी चीज़ ये है कि जो इसकी बिल्ड है, जो इसकी चेसी है, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो वो उस केस में फिर वो सारी चीज़ें जो है आपको जो सेफ्टी मिलनी चाहिए वो आपको पूरी मिलती है इसमें।
जी, तो वही सब कुछ पूरा पैकेज नहीं है, कार को पूरा पैकेज नहीं था।
आपको लगता है कि वो सारे फीचर्स देख के फिर इसका प्राइस और आगे हाई हो जाता है, उसको कंट्रोल करने के लिए का
हाँ, प्राइस पे नहीं आप इनको इसके इंक्रीज़ कर सकते हैं। मेरे को लगता है प्राइस तो मैक्सिमम है इस, अगर आप बाईस लाख की बेचोगे सारे फीचर देखे तो नहीं बिकेगी, क्योंकि कस्टमर बाईस तेईस में फिर ये सेडान गाड़ी नहीं लेगी।
नहीं बिकेगा। सेंसर्स भी चार की बजाय तीन है, यहाँ भी एक थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग।
बट उसका नहीं था।
बूट स्पेस आपको 500 प्लस लीटर्स का मिलता है, इनफ है।
स्पेस बहुत अच्छा है। ये चीज़ मैं आपको कहता ये थोड़ा इन्होंने फिट एंड फिनिश में कॉम्प्रोमाइज़ करा।
हाँ यहाँ पर थोड़ा सा फिटिंग मतलब फिनिशिंग में थोड़ा सा है।
हाँ। ये सब केयरलेस वाली चीज़ें है। ऐसा नहीं है कि इससे आपके कुछ पैसे बच रहे हैं। ये तो बस ये है कि कोई इंस्पेक्शन नहीं हो रही।
हम्म। जो इसका जो टायर आता है एक्स्ट्रा टायर वो सेम साइज़ है।
मेरे को इतनी नॉलेज नहीं है उसकी बट मेरे तो सेम टाइम
दो सौ पाँच पचपन आठ सोलह। सेम साइज़ है।
सेम
अच्छा मनप्रीत इसको अब एंड करें अगर हम तो आपके ओवरऑल टेन में से क्या रेट करोगे आप अपनी कार को? और आप रिकमेंड करोगे किस सेगमेंट के लोगों के लिए किस कैटेगरी के लोगों के लिए जिनको ये गाड़ी लेनी चाहिए और किन को नहीं लेनी चाहिए?
ओवरऑल टेन में से मैं इसको एट पॉइंट फाइव दे सकता हूँ।
अच्छा और ये भी बता दो डेट नंबर क्यों काटा?
डेढ़ नंबर काटा क्योंकि इसमें फीचर्स नहीं है इतनी महंगी कार होने के बावजूद।
कुछ चीज़ें हैं जो मिसिंग गुड टू हैव है वो होनी चाहिए थी।
हाँ और वायरलेस कार प्ले की तो बहुत ही बड़ी दिक्कत सबसे बड़ी दिक्कत वही है वो वर्टस में नहीं है बट इसमें तो है और कुशाक में भी है तो वो तो और उसका भी सोल्यूशन मैंने निकाला है।
हम्म।
मैं एक अपना पुराना आईफोन सेवन इसमें परमानेंटली कनेक्टेड रहता है बट फिर भी वो सोल्यूशन
नो सोल्यूशन नहीं है वो ऑल टाइम सोल्यूशन नहीं है वो
और किनको लेनी चाहिए जो जो लोग भेड़ चाल में जा रहे हैं ना कि एस यू वी एस यू वी लेनी है सेल्टॉस लेनी है क्रेटा लेनी है वो एक अगर उनमें थोड़ी सी अगर है कि समझ है कह सकते हो या रिस्क ले सकते हैं तो उनको लेनी चाहिए।
ऐसे भी लेनी है। समझ है। एक बार एटलीस्ट इस गाड़ी को कंसिडर करना चाहिए टेस्ट ड्राइव लेनी चाहिए जाकर के एक बार लो दो बार लो तीन बार लो एक बार एक एटलीस्ट उसको एक चांस दो। सो that कि इन गाड़ियों का भी जो आगे एक तरह से एक टाइम पे सेडान खत्म हो गई थी मार्केट में। लग रहा था कि शायद ये पूरा सेगमेंट ही क्लियर आउट हो जाएगा।
तो एक ट्राई तो बनता ही है। एटलीस्ट टेस्ट ड्राइव ले सकते हो आप। ऐसा नहीं है कि क्रेटा मिल नहीं रही थी इसलिए मैं
कितनी बार टेस्ट ड्राइव ली थी इसकी लेने से पहले?
सिर्फ़ इसकी तो एक बार ली थी बट वी डब्ल्यू की और गाड़ियों की मैंने टाइगुन की भी थी कुशाक की दो तीन बार ली थी मैंने।
हाँ। मतलब मल्टीपल टाइम्स ली थी। हाँ मतलब एक एक आपने टेस्ट ले लिया था कि फॉक्सवैगन स्कोडा की गाड़ियों का मतलब आपको समझ में आ गया था कि ये जर्मन कार्स का कुछ अलग ही मज़ा है चलाने का। अब घर वालों का आपका डिसीज़न था घर वाले भी वो अग्रीड थे या उनको टाइम लगा आपको अग्री करने
वो तो कहते तू जो गाड़ी ले लेगा मैं बैठ जाऊँगी मम्मी तो मेरी ये कहती। बट वो बहुत खुश है उनका उनको ही ये ज़्यादा पसंद आई थी कुशाक के कंपेयर
प्रीमियमनेस आपको मिलती है ना अगर आप साथ में बैठते हैं या पीछे बैठते हैं तो एक प्रीमियम फील आपको पूरा आता है। ठीक है मनप्रीत इसको अब ये ओवर करते हैं। मनप्रीत ने दिए है 8.5 आउट ऑफ़ 10 और बहुत अच्छी चीज़ उन्होंने कही समअप करते हुए कि इस गाड़ियों को एटलीस्ट एक चांस दीजिए मौका दीजिए जाके टेस्ट ड्राइव लीजिए सो that कि आपका एक मूड चेंज हो सके। एक ही भेड़ चाल में जो जा रहे हैं कि भाई एस लेनी है और एक ही गाड़ी को कंसिडर कर रहे हैं आठ आठ दस दस महीने की बुकिंग है चाहे वो एक्स सेवन हंड्रेड ही क्यों ना हो।
मैं एक चीज़ और कह रहा हूँ लोगों को मिसकंसेप्शन है कि इस गाड़ियों की मेंटेनेंस बहुत महंगी है।
हाँ।
और माइलेज नहीं है। बट माइलेज तो इसकी मेरे ख्याल से बहुत अच्छी है। अगर आप जिस हिसाब से चला रहे हो, आपको फ़न चाहिए तो आपको फ़न मिलेगा, माइलेज चाहिए तो माइलेज भी मिल जाएगी। बट
बिल्कुल सही बात बोली अमनप्रीत, आप जैसी चलाओगे आपको वैसे ही मिल जाएगी।
बहुत ही डायनामिक इंजन,
आपको हाँ आपको ख़राब से ख़राब एवरेज भी मिल जाएगी इसमें और अच्छी से अच्छी एवरेज भी मिल जाएगी।
सात आठ की भी मिल जाएगी।
हाँ
फिर वो आप स्पोर्ट्स मोड में रेव करोगे, ब्रेक मारोगे तो वो फन भी मिल जाएगा।
हाँ
बिल्कुल लाइट फुट चला रहे हो आपको चौदह पंद्रह भी मिल जाएगी सिटी।
मिल जाएगी। तो ये था skoda Slavia 1.5 DSG का Ownership review ऑटोमेटिक, और मनप्रीत ने हमारे साथ शेयर की अपने फीडबैक्स, अपने रिव्यूज़। अगर आप भी इस कार में इंटरेस्टेड है तो इस कार की टेस्ट ड्राइव लीजिए, इसको कंसिडर कीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पे अपने कार का Ownership review करना चाहते हैं तो नीचे दिए ईमेल आईडी पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.